हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे से होंगे और खुश भी होंगे। तो आज मैं एक नई स्कीम लेके आया हूँ जो कल नरेंद्र मोदी साहब ने लॉन्च की है। ये स्कीम बेसिकली 15 अगस्त यानी फिफ्टींथ ऑफ अगस्त जो इंडिपेंडेंस डे पे रेड फोर्ट से अनाउंस की गई थी, लेकिन कल मोदी साहब ने अपने बर्थडे पे इसको जो है लॉन्च किया है। ये बहुत ही अच्छी स्कीम है, बहुत सारे सेक्टर्स इसमें कवर किए गए हैं, 18 कैटेगरीज इसमें इंक्लूडेड है जो मैं आपके साथ सारी शेयर करूंगा। साथ में ही ये स्कीम का अगर मैं बात करूं तो इसमें कोई बैंक गारंटी की ज़रूरत नहीं है और काफ़ी लो इंटरेस्ट रेट है, ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस है, तो आपको 3 लाख तक रुपए मिल सकता है इस एज अ लोन। ठीक है, तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, आप स्किल्ड आर्टिसन हैं या आप कोई हुनर जानते हैं, तो आप यहां से इस स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी अप्लाई किया है, कल ही लॉन्च हुई है और अभी तक मैं आपको अभी प्रूफ के साथ दिखाऊंगा ऑनलाइन वेबसाइट पे जाके कि कितने लोगों ने अभी अप्लाई किया है। तो इसमें काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी आपके पास रहेगी अगर आप अप्लाई करते हैं। बहुत ही इजी सा प्रोसेस है, कहीं आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक सेंटर पे आपको जाने की ज़रूरत है, वो आपका सारा काम कर देंगे। तो चलिए देख लेते हैं ये स्कीम विश्व विश्वकर्मा स्कीम है, ये पीएम मोदी 2023 की कल यानी संडे को लॉन्च की गई थी। तो चलिए देखते हैं इसके बारे में सारी डिटेल्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं online website government schemes dot in की वेबसाइट पे गया हूँ। यहाँ से मुझे इस स्कीम के बारे में सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। तो आप भी इसमें गूगल पे सर्च कर सकते हैं, तो वहाँ से आपको सारी डिटेल्स जो है मिल जाएगी। तो हाईलाइट्स में अगर आप देखेंगे, यहाँ पे आप सबसे पहला कंपोनेंट जो देख रहे हैं, ठीक है, ये वाला, तो loan up to 1 lakh rupees आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 5% के इंटरेस्ट पे। ठीक है, और इसकी बेसिकली क्राइटेरिया ये है कि जब आपको 1 लाख रुपए लोन मिलेगा, फिर जब आप 1 लाख रुपए का लोन रिटर्न करोगे उसके बाद आपको 2 लाख रुपए का लोन और मिलेगा, और वो भी सिर्फ 5% के इंटरेस्ट पे। तो ये काफ़ी अच्छी स्कीम है। इसमें स्किल ट्रेनिंग जो है वो भी आपको प्रोवाइड की जाएगी, 500 स्टाइफंड भी जो है ट्रेनिंग के दौरान आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है, rupees 15,000 will be provided to purchase advance tool kit. एक एडवांस टूल किट जो आपको मिलेगा वो उसके लिए भी आपको 15,000 रुपये मिलेंगे। PM Vishwakarma सर्टिफिकेट और आईडी कार्ड आपको प्रोवाइड किया जाएगा। टेन्योर जो है, बहुत सारे लोग कहते हैं कितने टाइम के लिए है, तो 18 महीनों के लिए आपका पहला फीस रहेगा। जब आप 1 लाख रुपए लोन लोगे तो वो आपको 18 महीनों में वापस करना है। जो आप 2 लाख रुपए का लोन लोगे उसके बाद, तो उसके लिए आपको 30 महीने दिए जाएंगे, यानी टू पॉइंट फाइव ईयर्स का इसमें मिल जाएगा। तो इंसेंटिव वन डिजिटल ट्रांजैक्शन पे आपको जो है इंसेंटिव्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे। तो ये एक बार आप खुद से देख लीजिए देख लीजिएगा अच्छे से, ये सारी डिटेल्स इन्होंने दी हुई है और काफ़ी अच्छी स्कीम है। इसमें बहुत कम आपको इंटरेस्ट देना पड़ रहा है, साथ में आपको बहुत सारे इंसेंटिव्स ये प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आगे चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेम ऑफ द स्कीम, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया ये सत्रह तारीख को लॉन्च की गई है। फाइव हंड्रेड स्टाइफंड मिलेगा, फिफ्टीन हंड्रेड सर्टिफिकेट, आईडी कार्ड, ये सारी डिटेल्स आपको चीज़ें जो है इसके साथ अगर आपका सिलेक्शन होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे थोड़ा सा देख लेते हैं यहाँ पे बेनिफिट्स क्या क्या हैं। तो वही सारी चीज़ें, फर्स्ट फेज़ में आपको एक लाख रुपए लोन मिलेगा, सेकंड फेज़ में आपको दो लाख मिलेगा पाँच परसेंट इंटरेस्ट पे, तो बहुत ही कम इंटरेस्ट है। यहाँ पे सारा डाउट आपको क्लियर जो है हो गया होगा कि इसमें कोई भी आपको ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं देना है, सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट की इंटरेस्ट पे आपको मिल जाएगा। साथ में ही जब आपकी ट्रेनिंग होगी तो उसमें आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर डे भी मिलेंगे और आपको टूल किट जो परचेज़ करना होगा उसके लिए आपको पंद्रह हज़ार रुपये भी मिल जाएंगे। साथ में आपको एक आईडी कार्ड और जो है सर्टिफिकेट भी मिल जाएगी। अब यहाँ पे कौन-कौन एलिजिबल है तो यहाँ से आप वो चीज़ें देख लीजिएगा। एलिजिबिलिटी यहाँ पे applicant should be an Indian resident, applicant should be artisan, crafts people या क्राफ्टमैन यहाँ पे होने चाहिए। कौन सी कैटेगरी इसमें दी हुई दी हुई है वो मैं आपको भी दिखाता हूँ, ठीक है। अठारह साल से उम्र ज़्यादा होनी चाहिए और applicant should not should not applicant should not avail the benefits of P M E B P M E G Mudra loan अगर आपने लिया है किसी ने तो वो एलिजिबल नहीं है। अब यहाँ पे देख लीजिए आप कौन कौन सी कैटेगरीज इसमें इंक्लूडेड है। मैंने आपको बताया था 18 कैटेगरीज है, तो वो 18 कैटेगरीज ये हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप fish net maker, tailor, washerman, ठीक है, गार्लैंड मेकर, बार्बर, तो ये सारी कैटेगरीज, बास्केट मेसन है इसमें, कॉबलर है इसमें, स्कल्प्टर है इसमें, पोटर है, goldsmith, locksmith, hammer and tool kit maker है, ब्लैक स्मिथ है, फिर बोट मेकर, कारपेंटर, ठीक है। तो ये सारे इसमें जो है कैटेगरीज दी हुई है। अगर आप इन कैटेगरीज की आ, जानते हो, इसमें काम करते हो, ठीक है, फॉर एग्जांपल कारपेंटिंग में, मेसन में अगर कोई है तो वो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है इस स्कीम के लिए। तो ये कैटेगरीज है, इसमें अपना आ, आप देख लीजिएगा कौन सी कैटेगरी में आप फॉल करते हैं, फिर उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे ये एप्लीकेशन इसमें डाल सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रिक्वायर्ड है, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको देख लेते हैं डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रिक्वायर्ड है। इसमें सबसे पहले Aadhaar card, voter ID card, proof of occupation, ठीक है, mobile number, bank account details, income certificate और कास्ट सर्टिफिकेट, अगर कोई कास्ट है तो उसको कास्ट सर्टिफिकेट भी देनी पड़ेगी। एलिजिबल यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है, तो आप यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। लेकिन सबसे अच्छा तरीका आपको ये रहेगा कि अगर आप खिदमत सेंटर पे जाएंगे तो वहाँ से आपको सारा प्रोसेस जो है वो करके देंगे। ये ऑन ऑलरेडी अवेलेबल है ऑनलाइन। इसमें कल क्योंकि लॉन्च किया गया था, बहुत सारे लोगों ने अप्लाई भी किया हुआ है, तो वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा कौन सी वेबसाइट पे जाके आपको ये सारी डिटेल्स मिल जाएगी। बाकी आपको कैसे अप्लाई करना है वो यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं eligible can apply for Pradhan Mantri through online application form. यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके लिए एक ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। बेनिफिशियरी को पहले रजिस्टर करना पड़ेगा आधार कार्ड से, फिर यहाँ पे जो वेबसाइट है मोबाइल नंबर आपका जो है आधार कार्ड वेरीफाई हो जाएगा, ए-, एक ओटीपी मिल जाएगा आपको, तो वो आपको वेरीफाई करना होगा, ठीक है। तो आपका बेसिकली वहाँ पे एक प्रोफाइल बन जाएगा। और सबसे अच्छी यहाँ पे आप देख लीजिएगा, मैंने आपको पहले ही बताया, आर्ट, आर्टिस्ट या craftsman can also register and apply for PM Vishwakarma Yojana by visiting nearest CSC Common Service Center। तो यहाँ पे आप जाएं, जो भी आपका नियरेस्ट सीएससी है आप वहाँ पे जाएं, वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही ईजी सा प्रोसेस है। ये देखिए यहाँ पे इन्होंने पूरा प्रोसेस बताया है। स्टेप वन में मोबाइल और आधार वेरिफिकेशन, स्टेप टू में आर्टिसन के एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म होगा और स्टेप थ्री में पीएम विश्व सर्टिफिकेट और स्टे-, स्टेप फोर में जो है अप्लाई फॉर द स्कीम, आप स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं लेके चलता हूं आपको इनकी वेबसाइट पे, गवर्नमेंट जो पीएम, अ, विश्वकर्मा की ऑफिशियल वेबसाइट है, वहां से मैं आपको दिखाऊंगा कितने लोगों ने ऑलरेडी अप्लाई किया हुआ है। तो ये है वो ऑफिशियल वेबसाइट जहाँ पे आपको अप्लाई करना है। यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हैं एड्रेस बॉक्स में PM vishwakarma scheme dot G O V dot in, तो ये इसी के लिए स्कीम है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पीएम विश्वकर्मा सारे इसमें डिटेल्स इन्होंने दी हुई हैं। इन्होंने पहले ये वेबसाइट बनाई थी। अब आप यहाँ पे एक चीज़ देख लीजिएगा, ठीक है, नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स, ठीक है, एप्लीकेशन सबमिटेड, यहाँ पे ऑलरेडी 18 एप्लीकेशन सबमिट हुई है। वेरिफिकेशन अभी कुछ नहीं हुआ है, ठीक है, कम डिस्ट्रिक्ट वाइज वेरिफिकेशन नहीं हुआ है, बाकी सब में ज़ीरो आ रहा है, लेकिन यहाँ पे रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुकी है। तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, आप यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं, आप सेल्फ रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं, जो मैं जो मैंने आपको स्टेप्स बताए हैं। लेकिन आप जो है अगर बेहतर रहेगा कि अगर आप सी एस सी सेंटर पे जाएंगे, वो आपको पूरा प्रोसेस करके देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको दिख रहा है how to register, इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको ये पूरा तरीका बताएगा, पूरा प्रोसीजर बताएगा, एप्लीकेशन कैसे आपको अप्लाई करना है, कैसे आपको रजिस्टर करना है। तो आप बेटर रहेगा आप सी एस सी पे जाएं, वहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं how to avail the benefits, ठीक है, आ, इसके बेनिफिट्स कैसे हैं। स्टेप वन मैंने आपको पहले ही बताया था, मोबाइल आधार वेरिफिकेशन होगी, स्टेप टू, फिर स्टेप थ्री, फिर स्टेप फोर, वही प्रोसेस है जो मैंने आपको पहले ही बताया। आप खुद से भी कर सकते हैं इसमें इसी वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन करके, या आपको सबसे अच्छा तरीका है कि आप आ, जो है सी एस सी सेंटर यानी खिदमत सेंटर पे जाएं और वहाँ से अप्लाई कर लीजिएगा।
तो ये थी इस स्कीम की सारी डिटेल्स। ये स्कीम बहुत ही अभी न्यू है, कल ही लॉन्च हुई है, यानी एक दिन पहले, और बहुत सारे कम एप्लीकेशंस अभी तक आए हैं। आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप अभी अप्लाई करेंगे तो हो सकता है चांसेस आपके ज़्यादा रहेंगे। PM vishwakarma Scheme, इसमें कोई गारंटी की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही कम इंटरेस्ट है, यानी फाइव परसेंट आपको इंटरेस्ट है। पूरा ऑनलाइन प्रोसेस रहेगा और आपको तीन लाख तक रुपए, तीन लाख रुपए तक का लोन इसमें मिल सकता है। बहुत ही ईजी प्रोसेस है, कोई हेक्टिक प्रोसेस नहीं है। बहुत सारी कैटेगरीज के इसमें जो है स्किल्स इंक्लूडेड हैं, अठारह कैटेगरीज इसमें इंक्लूडेड हैं। अगर आपको लगता है कि आप उन कैटेगरीज में फॉल करते हैं, आपको लगता है आप उन कैटेगरीज के माहिर हैं, तो आप ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। So thank you so much for watching, stay tuned.